कितनी सुंदर सुंदर मौसियाँ देखने को मिली। देखिए ये हैं यहाँ पर, देखिए इनकी हंसी, देखिए इनकी हंसी देखते ही सारा दुख खत्म हो जाता है। ये पीछे और हैं। इससे अच्छा दृश्य मैंने आज तक कभी भी नहीं देखा है। यहाँ से मैं गुजर रहा था, ये Ghatshila है, मैं बुरुडी लेक की तरफ जा रहा था। यहाँ पर मुझे देखिए कितनी सुंदर सुंदर मौसियाँ देखने को मिली। देखिए ये हैं यहाँ पर, देखिए इनकी हंसी, देखिए इनकी हंसी देखते ही सारा दुख खत्म हो जाता है। ये पीछे और हैं, कुछ बोला इन्होंने, मतलब ये यहीं की रहने वाली है। देखिए इनको देखोगे तो मन का सारा दुख आपका खत्म हो जाएगा। एक और मौसी हैं जो रुकी नहीं रही है, वो काम कर रही हैं, उनका इंजन फेल हो गया है, वो काम करे ही जा रही हैं, करे ही जा रही हैं, ठीक है ना। तो अब मैं जिस वजह से यहाँ रुका हूँ वो मैं आपको बताऊँ। हम लोग खाते हैं तरह तरह की बिरयानी, क्योंकि हम हो गए हैं राक्षस, है ना। मटन बिरयानी, चिकन बिरयानी, पता नहीं कौन कौन सी बिरयानी है, हम हो गए हैं राक्षस। लेकिन वो जो बिरयानी बनाते हैं उसके लिए चावल कहाँ से आता है इसकी हमें फ़िक्र नहीं है। तो चावल आता है इन खेतों से। देखिए ये है धान जो पक चुका है, लेकिन ये धान पकने के बाद ये झड़ जाएगा ज़मीन में, फिर दोबारा धान हो जाएगा। ये प्रकृति का नियम है। तो दोबारा अगर फिर से पौधा बन जाएगा तो इंसान खाएगा क्या? इसको घर ले जाना पड़ता है, मशीन में इसको साफ़ करना पड़ता है, चक्की में इसको चावल बनाना पड़ता है। तो सबसे पहले इसको घर ले जाने से पहले इसको काटना पड़ता है। तो ये जो हमारी इतनी सारी सुंदर सुंदर मासियाँ हैं जिनके साथ मैं यहाँ पर खड़ा हूँ, ये लोग जो हैं इस धान को यहाँ काट रहे हैं, है ना। धान कैसे काटते हैं अभी मैं थोड़ा सा एक शॉट आपको दिखाऊंगा कि धान कैसे काटते हैं। और ये सब लोग मेहनत करते हैं, उसके बाद हमारे प्लेट तक चावल, पुलाव, बिरयानी पहुंचता है। आप लोगों को मैं सिर्फ यही दिखाना चाहता था कि कितनी मेहनत होती है और जो मेहनत करने वाले लोग हैं हमारी थाली तक चावल पहुंचाने वाले, वो होते कौन लोग हैं। हमने कभी उनसे आ, मुलाकात नहीं की, उनसे बात नहीं की। इस बार मौका मिला तो मैं खुद भी मुलाकात कर रहा हूँ, आप लोगों को भी दिखा रहा हूँ कि ये लोग हैं। देखिए तो फिर Ghatshila के सुंदर सुंदर मौसियों के साथ Ghatshila के चावल के खेत से आप लोगों को मैंने ये धान का खेत दिखाया, ये दृश्य दिखाया। जल्द होगी आप लोगों से मेरी फिर मुलाकात अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।